नमस्ते मेरा नाम राकेश है और मैं जुमनी के फ्रैंकफर्ट इस शहर में हूँ आज छे दिन के बाद बाहर निकला हूँ और मेरे जैसे कई सारे लोग है जो आज काफी दिनों के बाद बाहर निकले हैं इसका मतलब यह नहीं है कि यह लोग डर पोक है लेकिन जब तक अपन बाहरत में आ नहीं सकता जापर मैं बहुत यंग हूँ हमारी आटेंपरेचर बहुत जादा है तो यह सीम गलती की फैल नहीं सकता यह सेम गलती जो है दो हपते पहले इटली ने की थी इस्पेंड ने की थी और फिर ज़मनी ने की थी क्योंकि इनका काउंट अगर आप केसिस थे और स्टेश थ्री में आज यह पहुंच चुके है उननेस थारिक केवल चार दिन में यहां की केसिस जो है पंदरा हजार के आसपस बढ़ चुके है तो प्लीज प्लीज यह गलती आप मत किजिए हमारे देश में घर पे रही है घर से बाहर मत निकलिए क्योंकि हमा इनका इतना पॉपलेशन है उसके कंपारिजन में हॉस्पिटल और वह बहुत जादा है हमारे देश का पॉपलेशन है 1.3 बिलियन हमारे यह अगर यह फैलना चालू हो गया तो रोकना मुश्किल हो जाएगा और यार यह लोग जो है ना यह इतने सोशल है नहीं यह जादा मिलते गुलते हैं नहीं फिर भी इनका इतने तेजी से फैल रहा है उसके कंपारिटिव में अगर हमारा देश देखा जाए हम लोग इतने जादा मिलते हैं और बहुत सारे सोशल गादरिंग हम लोग करते हैं तो अगर ऐसे ही स्पीड से हम लोग मिलते रहे ना तो बहुत म आप जब घर जाओगे तो आपके घर में जो बुजूर्ग है बच्चे है उनको अगर अफेक्ट हो गया तो यार कुछ भी हो सकता है तो बाहर मत निकलिए बहुत मतलब इससे अच्छा देजबक्ति दिखाने का आपको इससे आसान मौका मिल ही नहीं सकता है और कोई आपको क कुछ है और गवर्मेंट अपनी तरफ से जो कर रही है लेकिन जब तक आप लोग घर में नहीं बैठो के यह रुकेगा नहीं और अगर फिर कर्फ्यू वाली सिच्वेशन आने आ गई जैसे इटली में है तो कर्फ्यू का मतलब आप जानते हों कि जो हमारे सैनिक जो बॉर नगरेट करते हैं वो तो घर से बाहर रहे के सारे तोह कोई वह चोड़को आपको दो ऑपको यह बॉडर पर जाने जर्मनी इन देशों ने की वो प्लीज हमारे भारत में मत कीजिए अपना का याल रखिए जाहिन